बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो आपके पास examples हैं dependent samples की। Because आपने प्रीवियस लेक्चर्स में पढ़ा है कि what is the dependent samples और how we can decide that this question is the paired observation question. तो ये आपको किस तरीके से पता चलेगा कि आप Paired observation का क्वेश्चन कर रहे हो, ये तमाम चीज़ें मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। अब स्टूडेंट कुछ examples हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, वो मैं आपको करवाती हूँ। इसकी जो समरी है कि हमारे पास जो जनरल प्रोसीजर है Paired observations का वो क्या है, वो मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। इसकी समरी जो है वो भी प्रीवियस लेक्चर्स में बता चुकी हूँ। और अब जो स्टूडेंट मैंने आपके साथ डिस्कस करने हैं वो इनकी examples हैं। अब आप examples दे सकते हैं। मेरे पास फर्स्ट एग्जाम्पल है 13.24। अच्छा, इसमें जो प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने ये भी आपको बता दिया है कि डी हमारे पास एक्स माइनस वाई या वाई माइनस एक्स लेने की रीजंस क्या होती है और हम कैसे जज करेंगे कि हमने कहाँ पे एक्स माइनस वाई और कहाँ पे वाई माइनस एक्स लेना है। अब स्टूडेंट examples आपकी क्या है, मैं साथ साथ आपको examples के ये चीज़ अगेन रिपीट भी करती जाऊंगी ताकि आपको किसी भी किस्म की कंफ्यूजन जो है वो ना रहे। हमारे पास examples हैं, a new weight reducing technique आपको गिवन दी गई है, consisting of a liquid protein diet is currently undergoing test by the Food and Drug Administration before its introduction in the market. A typical test performed by FDA is the following. The weights of a random sample, 5 people are recorded before they introduce the liquid protein diet and 5 individuals and then introduced to follow the liquid protein diet for 4 weeks. अब स्टूडेंट हमारे पास 5 पर्सन हैं जिनका वेट जो है वो एक डाइट रिड्यूसिंग टेक्निक है जो कि मार्केट में इंट्रोड्यूस करवानी है, लेकिन उससे पहले ये एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं इन, उन, उन पर्सन्स पे, 5 पर्सन्स पे, कि क्या इसका इन्फ्लुएंस क्या है, क्या वाकई वेट जो है वो रिड्यूस होगा या नहीं होगा। अब स्टूडेंट यहाँ पे आप देखें कि weight before and after both are given. अब बिफोर एंड आफ्टर क्या है कि आपका जो सैंपल है वो ओनली वन है, 5 पर्सन, पर्सन जो है वो आपका सैंपल है। आपने उसी को ही देखना है कि क्या वो जो डाइट हमने यूज़ की है, रिड्यूसिंग टेक्निक जो यूज़ की है, उसका असर उन बंदों पर कितना पड़ा है। तो जो उनका वेट चेक होगा वो बिफोर एंड आफ्टर जो है हम चेक करेंगे। कहते हैं perform a test 5% level of significance आपको गिवन दे दिया गया है। Weight is smaller, the most important. मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि जब भी आपको क्वेश्चन गिवन होता है ना, तो क्वेश्चन में आपको हमेशा अल्टरनेटिव hypothesis जो है वो गिवन होता है और नल hypothesis उसका ऑपोजिट आपने लेना होता है। अब यहाँ पे है कि the mean weight is smaller after the diet is use than before the diet is use. अब स्टूडेंट हमारे पास स्मॉलर की बात हो रही है, एटलीस्ट स्मॉलर जब आपके पास होती है तो आपके जो hypothesis है वो इस तरीके से बनते हैं, जैसे कि इन्होंने ये अल्टरनेटिव hypothesis बनाया हुआ है।
इट्स मीन कि ये आपके पास वन टेल टेस्ट है और यहाँ पे स्मॉलर है तो हमारा भी ग्राफ भी जो है वो हमारे पास स्मॉलर साइड वाली बनेगा, क्योंकि ये आपने बहुत अच्छे तरीके से करना होता है ग्राफिकली, अदरवाइज आपको ये नहीं पता चलता कि जो आपकी वैल्यू एक्सेप्टेंस रीजन में फॉल कर रही है रिजेक्शन में। तो जहाँ भी एटलीस्ट आ जाए, स्मॉलर की बात आ जाए, वहाँ आपने ये लेना है। इसी तरह एटमोस्ट, मोर, इस तरह की आपके पास वैल्यूज आ रही होती हैं, या नॉर्मेलिटी के क्वेश्चन आ रहे होते हैं जिसमें इक्वल और नॉट इक्वल होते हैं। अब स्टूडेंट यहाँ पे हमारे पास ये देखिए, ये फाइव परसेंट हमारे पास जो है गिवन है, इनका weight before and after both are given है। अब यहाँ पे मेन आता है जो डिफरेंस हमने लिया है कि why we are taking the y minus x, हमारे पास ये चीज़ आ जाती है। तो स्टूडेंट y माइनस एक्स क्या है, जब भी आपके पास जो सैंपल है वो ओनली वन हो, उस पर एक्सपेरिमेंट हो रहा और कंपैरिजन उनका चेक किया जा रहा हो, जिस तरह एक जिस तरह पर्सन जो है आपका एक सैंपल है और उनका जो वेट है रिड्यूसिंग डाइट, डाइट जो हमने प्लान यूज किया है उससे पहले क्या था और बाद में क्या था। तो जब इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं in which we have the comparison, तो आपने जो डिफरेंस लेना है वो y माइनस एक्स लेना है, जैसे कि हमने लिया हुआ है। अगर जिस तरह आ जाता है क्वेश्चन आ जाता है, जिस तरह मैं आपको नेक्स्ट एग्जांपल भी कराऊंगी कि अगर दो कैंडिडेट्स आ गए हैं, कैंडिडेट ए और बी, अगर उनका आपने कंपैरिजन करना है तो फिर आपके पास क्या होगा कि एक्स माइनस वाई होगा, वो भी हम आगे examples करेंगे। अब ये हमने ले लिया डिफरेंस इन दोनों को माइनस किया, मतलब 150 माइनस 143, तो आपके सॉरी 143 माइनस 1, बिकॉज वाई पहले लिए ना, वाई माइनस एक्स, तो माइनस सेवन आ गया। ये हमारे पास सम ऑफ डी आ गया है, यहाँ पे हमारे पास सम ऑफ डी आ गया। अब स्टूडेंट देखिए हमने डी स्क्वायर ले because it's required for the formula है। अब फार्मूला आपके पास क्या है, देखिए डी बार आपको ज़रूरत पड़ेगा, मैं इसका फार्मूला बता देती हूँ, और एस डी आपको अच्छा एस डी के जो फार्मूलाज है ना वो डिफरेंट examples में डिफरेंट फार्मूलाज यूज हो रहे हैं, और ये भी मैं आपको प्रीवियस examples में बता चुकी हूँ कि अगर आप कोई भी फार्मूला जो आपको ईजी लग रहा है, बट मेन तो आपका डिपेंड करता है आपके क्वेश्चन की सिचुएशन में कि व्हाट डेटा आर गिवन, आपको एक्स की वैल्यूज गिवन है, आपको क्या चीज़ गिवन है, अगर अगर तो फिर आप उसके हिसाब से अपना फार्मूलाज लगा सकते हो। लेकिन अगर आपके पास पॉसिबिलिटी है कि आप दो या तीन फार्मूलाज लगा सकते हो, आपको ऐसा डेटा गिवन है, तो आप कोई भी फार्मूला लगाओगे तो आपका आंसर जो है वो सेम आएगा। तो ये फार्मूलाज आपने याद रखने हैं और आपने अपनी क्वेश्चन को क्वेश्चन की सिचुएशन देखते हुए अप्लाई करना है। यहाँ पे इन्होंने जो फार्मूला लगाया है वो आपको नजर आ रहा है, इसमें डी बार में चाहिए, डी स्क्वायर चाहिए, इसी वजह से हमने डी स्क्वायर का जो है वो सम लिया था। अब स्टूडेंट पहला स्टेप होता है hypothesis. Hypothesis क्योंकि उन्होंने खुद बता दिए हैं कि आपके पास जो म्यू डी है लेस देन, अच्छा ये तमाम जो कैलकुलेशन है ना स्टूडेंट, ये भी बताती जाऊँ कि ये आपने कैलकुलेशन वाले पैटर्न पार्ट में करनी होती है, बट मैं इसमें इस वजह से बता रही हूँ कि यहाँ से आपको डिफरेंस पता चल जाए कि हमने y माइनस एक्स लेना है या x माइनस वाई लेना है। अब सबसे पहले तो हमने बनाया है hypothesis, hypothesis हमारे पास स्मॉलर देन है, अभी हमने डिस्कस किया hypothesis तो बन गया। सेकेंड लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस होता है।
स्टूडेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस तो ऑलरेडी आपको गिवन है, अगर क्वेश्चन में ना भी गिवन होता तो आपने अल्फा 0.05 लेना था। इसी तरह टेस्ट स्टेटिस्टिक मेन फार्मूला होता है, formula is the same for all the questions आपके पास है। आपने एस डी भी फाइंड कर लिया, आपने डी बार भी फाइंड कर लिया, specific values are also given है। डिग्री ऑफ फ्रीडम्स क्या होती हैं in the T test, degree of freedom आपको गिवन दे दी जाती है। और क्रिटिकल रीजन जो आपके पास आता है ना, ये टेबल वैल्यू होती है, क्रिटिकल रीजन ये जो आप फाइंड करते हो ये टेबल वैल्यू है। और ये टेबल वैल्यू आपको जो मैंने इंपॉर्टेंट पेपर वाली प्लेलिस्ट है ना, उसमें टी टेबल देखने का जो मेथड है, जी टेबल देखने का मेथड है, एफ टेबल देखने का मेथड है, वो मैंने ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। क्रिटिकल रीजन में स्टूडेंट आपके पास टेबल वैल्यू आ जाती है जो कि हमने फाइंड कर लेनी है। अब जो कैलकुलेटेड वैल्यू है ना, जो हमने वैल्यू फाइंड की थी कैलकुलेशन में कि टी बार क्या है, एस डी क्या है, एन क्या है, ये तमाम चीज़ें जो हैं हमने डिस्कस की हैं अपने क्वेश्चन में। अच्छा स्टूडेंट, जब आप क्वेश्चन में कैलकुलेशन करोगे ना कैलकुलेटेड ऑब्जर्व वैल्यूज में, तो वहाँ पे आपने फिर कैलकुलेशन करने के बाद वो तमाम कैलकुलेशन जो भी आंसर आए हैं वो आपने अपनी वैल्यूज जो फार्मूला है उसमें पुट कर देने हैं। लास्ट वन होता है जी कंक्लूजन। कंक्लूजन क्या होती है कि आपकी जो ऑब्जर्व वैल्यूज होती हैं और कैलकुलेटेड वैल्यू होती है वो आपने देखनी होती है, बिकॉज टी टेबल भी कॉन्टिन्यूस टेबल है, जी टेबल भी कॉन्टिन्यूस है, तो ग्राफ भी आपका कॉन्टिन्यूस का बनेगा। अब ये हमारे पास है जी टी टेबल, यहाँ पे आपके पास आ गया। स्टूडेंट आप देख सकते हो कि जो आपके पास टेबल वैल्यू थी ना, यहाँ आप टेबल वैल्यू लिखते हो, वो आपके पास आई थी minus two point one three two, ये आपके पास है। अब ये जो हमारे पास एरिया है ना, ये रिजेक्शन रीजन है और ये तमाम एरिया हमारे पास एक्सेप्टेंस रीजन है। अब आपने देखना है कि क्या आपकी वैल्यू फॉल कर रही है इन द एक्सेप्टेंस रीजन और रिजेक्शन रीजन, और कौन सी वैल्यू जो कैलकुलेटेड वैल्यू। अब कैलकुलेटेड वैल्यू आपके पास आई है minus zero point minus seven point zero seven six, तो ये आपके पास आ गई। इट्स मीन कि ये फॉल कर रही है इन द रिजेक्शन रीजन में। तो हम क्या कहेंगे कि हमारे पास जो कंक्लूजन है, because value fall in the rejection region, so we reject H naught and accept H one, H one. तो ये आपके पास कंक्लूजन आ जाएगा। तो आई होप स्टूडेंट आपको इस examples की समझ आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट एग्जांपल भी आपके साथ डिस्कस करूंगी और आपको साथ साथ डिफरेंस भी बताती जाऊंगी कि मेजॉरिटी जो स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है ना, वो इसी पार्ट में होती है कि जब आप डिफरेंस लेते हो, डी लेते हो, तो ये तो आपको पता चल जाता है कि जो हमने प्रीवियस इंट्रोडक्शन में पढ़ा कि जी ये Paired observation का क्वेश्चन है, बट आपको डिफिकल्टी कहाँ आ रही होती है कि फिर आपने लेना होता है वाई माइनस एक्स या एक्स माइनस वन, डिफरेंस क्या लेना है, डी क्या लेना है, बिकॉज सारा क्वेश्चन तो डिपेंड कर रहा है डी पे। तो वो आपको क्वेश्चन की जो सिचुएशन है उसको देखते हुए पता चल जाएगा। इस तरह मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट एग्जाम्पल करवाऊंगी, वहाँ भी आपको समझाऊंगी कि हमने क्यों x minus y minus x use किया, ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ जाएगा। और फिर इंशाल्लाह एक्स माइनस वाई से जो रिलेटेड क्वेश्चन है वो भी आपको करवाऊंगी। स्टूडेंट ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि हर स्टूडेंट इससे फ़ायदा उठा सके। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।